तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का चैप्टर नंबर 12 और 13, इन दोनों चैप्टर को मात्र आज के इस एक वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। और ये दोनों चैप्टर जो है ना, नज़्म यानी कि कविता है और बड़ा ही मज़ेदार कविता है। और इसी वजह से मैं बोल रही हूँ कि आज का ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है और इम्पॉर्टेंट भी, क्योंकि ये दोनों चैप्टर आप लोगों के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मस्ट इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कहाँ कहाँ से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये मैं आप लोगों को बताते चलूँगी और हंसते खेलते हुए पूरा चैप्टर हम लोग कंप्लीट करेंगे और पता भी नहीं चलेगा कि चैप्टर कंप्लीट भी हो गया। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर देना है आप लोगों को। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना है ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। स्टार्टिंग में आप लोग लाइक शेयर कर दिया करें वीडियो को, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का चैप्टर नंबर बारह का नाम है Guftagu और तेरह का नाम है Mera safar. और ये दोनों चैप्टर जो है ना क्या है, नज़्म यानी कि कविता है। और इन दोनों नज़्म के जो राइटर है यानी कि लेखक, लिखने वाले, वो है ali_sardar_jafri। मतलब इन दोनों चैप्टर के राइटर एक ही हैं, ali_sardar_jafri, एक ही शख्स ने लिखा है इन दोनों चैप्टर को। इसी वजह से इन दोनों चैप्टर को मैं एक ही वीडियो में कंप्लीट करा रही हूँ और कोई वजह नहीं है, ठीक है। दोनों चैप्टर एक साथ कंप्लीट हो जाएगा और राइटर के बारे में भी जान लेंगे हम लोग, जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है, ठीक है। एक चीज़ आप लोगों ने नोट किया कि आज के इस वीडियो से हिस्सा शायरी स्टार्ट हो गया, यानी कि जो हम लोग चैप्टर नंबर 11 तक जितना भी चैप्टर पढ़े थे वो सभी चैप्टर हिस्सा नस्र के थे। यानी कि हिस्सा नस्र में उस तरह के चैप्टर को रखा जाता है जो आम बोलचाल की तरह लिखे गए हों, जैसे कि कहानी, अफसाना हो गया, मजमून हो गया, ठीक है, खाका हो गया। तो ये हम लोग जिस तरह नॉर्मली बातचीत करते हैं उसी तरीके से लिखा जाता है, कहानी हो, मजमून हो, खाका हो या खुतूत यानी कि ख़त हो, तो इसको हिस्सा नस्र में रखा जाता है। तो चैप्टर नंबर 11 तक हम लोग जितना भी चैप्टर पढ़े वो सभी हिस्सा नस्र के चैप्टर थे। और आज के इस वीडियो से जो चैप्टर स्टार्ट हो रहा है यानी कि 12 और 13 जो चैप्टर हम लोग कंप्लीट करेंगे, ये चैप्टर क्या है, हिस्सा शायरी के हैं। यानी कि आज से, आज के इस वीडियो से हिस्सा शायरी स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग ali_sardar_jafri के बारे में सारा जानकारी जो आप लोग के बुक में दिया गया है वो देख लेते हैं कि क्या-क्या बताया गया है। ali_sardar_jafri की पैदाइश हुई थी 29 नवंबर 1913 ईस्वी को बलरामपुर में, यूपी के यानी कि उत्तर प्रदेश के बलरामपुर में 29 नवंबर 1913 ईस्वी को ali_sardar_jafri की पैदाइश हुई थी, इनका जन्म हुआ था। ali_sardar_jafri जो है ना तरक्की पसंद अदबी तहरीक में भी शामिल थे, यानी कि जो वो तरक्की पसंद आंदोलन यानी कि तहरीक हुआ था। देखिए यहाँ से क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा गया था कि किन्हें तरक्की पसंद तहरीक में शुमार किया जाता है। और ऑप्शन में ali sardar jafri, अब पता नहीं कौन से ऑप्शन में दिया था, लेकिन जिस भी ऑप्शन में आप लोगों को ali sardar jafri दिखाई दे उसको क्या करना है, धीरे से टिक करना है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना है कि ali sardar jafri जो है ना, इनको तरक्की पसंद तहरीक यानी कि आंदोलन में शुमार किया जाता है, ठीक है। और इनफैक्ट वो जो आंदोलन हुआ था उस पर इन्होंने किताब भी लिखी थी, जो कि मैं आगे आप लोगों को बताऊंगी। और ये भी पॉइंट याद रखना है कि अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन के ये जनरल सेक्रेटरी भी बने थे और उसके बाद से इसी अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन के तर्जुमान नया अदब में ये मुदीर यानी कि एडिटर भी बने थे। यहाँ से तो क्वेश्चन नहीं पूछा गया है आज तक, लेकिन हो सकता है कि आप लोगों के समय क्वेश्चन पूछ दे, तो ये भी पॉइंट याद रखना है आप लोगों को कि अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन के ali sardar jafri जनरल सेक्रेटरी बने थे, यानी कि इस पर काम किए थे, जनरल, जनरल सेक्रेटरी के तौर पर ये काम किए थे। और कुछ दिनों के बाद इसी अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन के तर्जुमान, जिसका नाम था नया अदब, नया अदब के ये मुदीर यानी कि एडिटर बनाए गए, ठीक है। इन्होंने एक रिसाला भी जारी किया था जिसका नाम था Guftagu, यानी कि Guftagu नाम का इन्होंने पत्रिका भी निकाला था। इन्होंने शेर व शायरी स्टार्टिंग में नहीं की, बल्कि इन्होंने लिखने की शुरुआत अफसाना से की थी, यानी कि स्टार्टिंग में ये अफसाना लिखा करते थे, यानी कि कहानी लिखा करते थे। आगे चलकर जो है ना इनको अफसाना में उतना, मतलब अफसाना यानी कि कहानी लिखने की वजह से इनको उतना शोहरत यानी कि मकबूलियत नहीं हासिल हुई, तो ये फिर ये नज़्म लिखना स्टार्ट कर दिए और नज़्म निगार के तौर पर ali sardar jafri काफ़ी मशहूर और मकबूल हुए हैं। तो फिर ये नज़्म लिखना ही, नज़्म में ही आगे बढ़े, यानी कि नज़्म ही लिखने लगे, पीछे मुड़कर अफसाना लिखना इन्होंने शुरू ही नहीं किया, यानी कि पीछे मुड़कर अफसाना की तरफ इन्होंने देखा ही नहीं। आगे मतलब इनको नज़्म में ही शोहरत मिलती गई और नज़्म ही लिखते चले गए। तो याद रखिएगा उन्नीस सौ अड़तीस में, उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में पहला अफसानवी मजमुआ मंजिल शाये हुआ था, यानी कि अला-, ali sardar jafri का पहला कहानी का किताब का क्या नाम है, मंजिल, जो कि कब शाये हुआ था, कब प्रकाशित हुआ था, तो उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। इन्होंने लिखने की शुरुआत अफसाना यानी कि कहानी से की, उसके बाद से ये आगे चलकर नज़्म यानी कि शेर व शायरी की तरफ मुतवज्जह हो गए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, शेरी मजमुआ का भी नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है, क्योंकि ये शेर व शायरी की दुनिया में ही फेमस हुए हैं काफ़ी। अफसाना लिखने को जैसे उतना इनको शोहरत नहीं मिली, तो ये बहुत सारी मतलब इनकी ढेर सारी किताबें हैं शेर व शायरी की, जैसे कि परवाज़ जो कि उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी में शाये हुआ था, यानी कि प्रकाशित हुआ था। खून की लकीर ये उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में प्रकाशित हुआ। पत्थर की दीवार ये उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में शाये हुआ। एक ख्वाब और ये उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में शाये हुआ। पैराहन ये उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में शाये हुआ। ये याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देता है, पैराहन किसका शेरी मजमुआ है। ऑप्शन में दिया रहेगा ali sardar jafri, जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे इसको धीरे से टिक करना है, ठीक है। और लहू पुकारता है ये भी उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में प्रकाशित हुआ था, और ये क्या है, ये भी अफसान, ये शेरी मजमुआ है, यानी कि शेर व शायरी का किताब है, ठीक है। अब कुछ तवील नज़मों को भी देख लेते हैं, यानी कि वैसी नज़में जो बहुत ज़्यादा तवील हो यानी कि लंबी हो। तो तवील नज़में हैं दो, एक है एशिया जाग उठा और दूसरा है नई दुनिया को सलाम। एशिया जाग उठा ये जो तवील नज़्म है ये उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में शाये हुआ था और नई दुनिया को सलाम ये उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में शाये हुआ था। ठीक है, तो ये ali_sardar_jafri की दोनों तवील नज़में हैं। तनकीदी किताब की बात कर ले, तनकीद का मतलब मैं आप लोगों को बताई हूँ, खरे खोटे की पहचान करना। राइटर अगर कुछ भी लिखा हो, अफसाना लिखा हो, नज़्म लिखा हो, खाका लिखा हो, मजमून लिखा हो, तो उसमें क्या सही है और क्या गलत है, क्या खूबी है और क्या कमी है, यही लिख कर बयान कर देना ही क्या कहलाता है, तनकीद कहलाता है। तो इनकी तनकीदी किताबों का भी नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है, जैसे कि तरक्की पसंद अदब, ये तरक्की पसंद अदबी तहरीक हुआ था तो उस पर यह लिखा गया किताब था जो कि उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में शाये हुआ, यानी कि प्रकाशित हुआ। लखनऊ की पांच रातें, ये भी इनकी तनकीदी किताबें हैं जो कि उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। पैगंबरान सुखन, ये उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में शाये हुआ था। ठीक है ना, इनको अवार्ड भी मिले थे, जैसे कि पद्मश्री उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में ये अवार्ड मिला था, भारतीय ज्ञानपीठ अवार्ड मिला उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में, और इकबाल सम्मानित भी इनको भी मिला था। ठीक है, इंतकाल इनका हो गया था एक अगस्त दो हज़ार को। ठीक है, और यहाँ पर फाइनली ali_sardar_jafri के बारे में जितना भी जानकारी आप लोगों के बुक में दिया था वो हर एक चीज़ बोर्ड पर लिखकर मैं आप लोगों को बता दी। इसका स्क्रीनशॉट भी आप लोग ले सकते हैं, नहीं तो इसका पीडीएफ तो फ्री ऑफ कॉस्ट टेलीग्राम पर डाल ही दिया जाता है। तो Gyapan academy ऑफिशियल जो यूट्यूब चैनल का नाम सिर्फ Gyapan academy है, लेकिन टेलीग्राम चैनल पर अगर आप लोग सर्च करेंगे तो Gyapan academy ऑफिशियल लास्ट में ऑफिशियल लिखा हुआ रहेगा, वही टेलीग्राम चैनल से आप लोग को जुड़ना है। सर्च कीजिएगा Gyapan academy official, Telegram channel आप लोगों को दिख जाएगा, Gyapan academy का लोगो दिख जाएगा आप लोगों को, उस पर क्लिक करके आप लोग आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं सर्च करके भी, नहीं तो टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है, आप लोग लिंक पर भी क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। तो वहाँ पर इसका आप लोग को फ्री पीडीएफ डाल दिया जाता है, वहाँ से भी आप लोग पीडीएफ ले सकते हैं, नहीं तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। मतलब जिस भी तरीके से हो सके आप लोग के पास कॉन्टेंट रहना चाहिए ताकि आप लोग रिविज़न कर सके, हाईलाइट करके प्रैक्टिस कर सके। ठीक है ना, तो अब चलिए मैं आप लोगों को ये दोनों चैप्टर यानी कि जो दोनों नज़्म है इसको पढ़कर, एक एक लाइन पढ़कर उसका तशरीह कर देती हूँ, यानी कि उसका मतलब बता देती हूँ, ताकि क्वेश्चन ना छूटे आप लोगों के इन दोनों चैप्टर से। मतलब कि हालांकि चैप्टर से तो उतना क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है राइटर से। मतलब कि बारह और तेरह ये दोनों चैप्टर जो है ना नज़्म यानी कि कविता है। आप लोग खुद सोचिए कि कविता से क्या क्वेश्चन पूछेगा, ज़्यादा कुछ नहीं पूछेगा, सिर्फ इतना पूछ सकता है कि Guftagu nazm किसने लिखा है, या फिर Guftagu nazm के नज़्म निगार कौन है, या फिर Mera safar nazm के नज़्म निगार कौन है। इन दोनों नज़्म से यानी कि कविता से क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है। जो भी क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे वो ऑब्जेक्टिव हो या फिर सब्जेक्टिव हो, राइटर से पूछा जाएगा आप लोगों के एग्जाम में। लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को ये दोनों नज़्म पढ़कर उसका अर्थ बता दे रही हूँ, ताकि अगर मान लीजिए बाई चांस क्वेश्चन पूछ भी दिया तो आप लोग छोड़ कर ना आए। ठीक है, तो Guftagu nazm ये जो कविता है ना, सबसे पहले इसका मैं पढ़कर अर्थ बताऊंगी, मानी बताऊंगी, और उसके बाद से Mera safar nazm इसको पढ़कर मैं आप लोगों को मानी बताऊंगी। तो सबसे पहले बात करते हैं Guftagu nazm की। तो ये जो Guftagu nazm है ना, इसको ali_sardar_jafri ने हिंद व पाक की दोस्ती के नाम लिखा है। यानी कि इस नज़्म को लिखने का मकसद क्या है? मकसद ये है हिंदुस्तान और पाकिस्तान की दोस्ती करवाना। मतलब कि शायर को, ali_sardar_jafri को ऐसा लगता है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच जब Guftagu होगी, यानी कि कन्वर्सेशन होगा, बातचीत होगी, तो फिर हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच बे हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच जितने भी मतभेद है वो सारे मतभेद ख़त्म हो जाएंगे, सारा जो है ना मिसअंडरस्टैंडिंग ख़त्म हो जाएगा और हिंदुस्तान और पाकिस्तान एक दूसरे के दोस्त बन जाएंगे। इनको ऐसा लगता है और इसी बेस पर इन्होंने ये कविता यानी कि नज़्म लिखा है। चलिए मैं आप लोगों को पढ़कर बताती हूँ। लिखे हैं कि Guftagu बंद ना हो, बात से बात चले, सुबह तक शाम में मुलाकात चले, हम पे हंसती हुई ये तारों भरी रात चले। आप लोग देख सकते हैं डायरेक्ट यहाँ पर समझ में आ रहा है कि ali sardar चाफ ali_sardar_jafri यानी कि शायर जो है ना वो चाहते हैं कि Guftagu बंद ना हो, यानी कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान, हिंदू पाक के बीच जो Guftagu हो रही है वो Guftagu, वो बातचीत बंद ना हो, बात से बात चले, यानी कि कुछ हिंदुस्तान के लोग बात करें, कुछ पाकिस्तान के लोग बात करें, बात से बात चले, सुबह तक शाम में मुलाकात चले, यानी कि जो शाम में मुलाकात हुई है हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच, ये शाम में मुलाकात सुबह तक चले, हम पे हंसती हुई ये तारों भरी रात चले। और ये जो तारों भरी रात है ना, ये भी हम पर हंसे कि देखो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के लोग जो एक दूसरे पर कंकड़ पत्थर फेंका करते थे, एक दूसरे से जो तीखी नज़रों से देखा करते थे, ठीक है, इन दोनों के बीच जो मतभेद था वो ख़त्म हो रहा है और ये दोस्ती की तरफ हाथ बढ़ा रहे हैं। तो तारों भरी रात जो है ना, ये भी हमें देखकर मुस्कुराए, हंसे। हम जो अल्फाज के हाथों में है तंग दुश्नाम, तंग छलकाए तो छलकाया करे जहर के जाम, तीखी नज़रें हो तर्श अबरूए खमदार रहे, बन पड़े जैसे भी दिल सीनों में बेदार रहे, बेबसी हर्फ को जंजीर बपा कर ना सके, कोई कातिल हो मगर कत्ल नवा कर ना सके। तो यहाँ पर वही बोला जा रहा है कि हम जो अल्फाज के हाथों में है संग दुश्नाम, यानी कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के लोगों के बीच जो मतभेद था, जो मिसअंडरस्टैंडिंग थी, जो दोनों देशों के लोग एक दूसरे पर पत्थर फेंका करते थे, उनके अल्फाजों के हाथों में, यानी कि अल्फाज के हाथों में जो संग दुश्नाम था, यानी कि जो गाली का पत्थर हुआ करता था, जो एक दूसरे पर फेंका करते थे, तीखी नज़रों से देखते थे, जहर के जाम छलकाया करते थे एक दूसरे के ऊपर, वो सब कुछ ख़त्म हो जाएगा अगर ये बात अपने सीने में, दिल में बिठा लिया जाए कि किसी भी तरीके से Guftagu करके, यानी कि बातचीत करके हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच जो है ना दोस्ती करवा देनी है। ये बात दिल और सीने में रखकर अगर Guftagu कराई जाए, बातचीत कराई जाए, तो ये सारा जो है ना मिसअंडरस्टैंडिंग, सारी दुश्मनी जो है ना हिंदुस्तान पाकिस्तान के बीच ख़त्म हो जाएगी और दोस्ती कायम हो जाएगी। बेबस बेबसी हर्फ को जंजीर बपा कर ना सके, कोई कातिल हो मगर कत्ल नवा कर ना सके, कोई कातिल हो लेकिन कत्ल नवा ना कर सके। सुबह तक ढल के कोई हर्फ वफा आएगा, इश्क आएगा बसद लफ्ज़ से पा आएगा, नज़रें झुक जाएंगी, दिल धड़केंगे, लब कांपेंगे, खामोशी बोसे लब बन के महक जाएंगी और सिर्फ गुंजों के चटकने की सदा आएगी। यहाँ पर बोला जा रहा है कि सुबह तक ढल के कोई हर्फ वफा आएगा, इश्क आ जाए, इश्क आएगा बसद लफ्ज़ से पा आएगा, नज़रें झुक जाएंगे, दिल धड़केंगे, लब कांपेंगे। यानी कि बोला जा रहा है कि ये जो शाम मुलाकात हुई है हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच, ये सुबह तक चलेगी, Guftagu होगी, बातचीत होगी दोनों देशों के बीच, और सुबह तक ढल के कोई ना कोई हर्फ वफा आएगा, यानी कि सुबह तक मतलब ये शाम मुलाकात जो है ना ये हुई है और ये जो बातचीत यानी कि Guftagu चल रही है, Guftagu चलते चलते जब सुबह होगी तो सुबह तक ढल के कोई ना कोई एक कंक्लूज़न यानी कि निष्कर्ष ज़रूर निकलेगा और उस वक्त जो है ना इश्क आएगा बसत लफ्ज़ से पाएगा, यानी कि उस वक्त हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों देशों के बीच दोस्ती हो जाएगी, नज़रें झुक जाएंगी, दिल धड़केंगे, लब कामो लब कांपेंगे, खामोशी बोसे लब बन के महक जाएंगी और सिर्फ उस वक्त गुंचों के चटकने की सदा आएंगी, यानी कि आवाज़ें आ जाएंगी, आवाज़ें आएंगी, यानी कि दोनों देशों के बीच दोस्ती कायम हो जाएगी, दुश्मनी ख़त्म हो जाएगी, एक सुबह तक निष्कर्ष निकल कर आ जाएगा और उस वक्त नज़रें झुक जाएंगी, दिल धड़केंगे और होंठ कांपेंगे, ठीक है। और फिर हर्फ व नवा की न ज़रूरत होगी, चश्म अबरू की इशारों में मोहब्बत होगी, नफ़रत उठ जाएगी, मेहमान मुरव्वत होगी। यानी कि बोला जा रहा है कि उस वक्त जो है ना, ना कुछ कहने ना कुछ बोलने की ज़रूरत होगी, सिर्फ इशारों में मोहब्बत होगी, यानी कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के लोग एक दूसरे से मोहब्बत के इशारे करेंगे, इशारों में मोहब्बत होगी, नफ़रत उठ जाएंगी और मेहमान मुरव्वत होगी, ठीक है, मेहमान नवाजी होगी, ठीक है। हाथ में हाथ लिए सारा जहां साथ लिए, तोहफ़े दर्द लिए, प्यार की सौगात लिए, रे गुजारों से अदावत के गुजर जाएंगे, खूह की दरवा खूह की दरियाओं से हम पार उतर जाएंगे। यानी कि हाथ में हाथ लिए, सारा जहां साथ लिए, तोहफ़े दर्द लिए, यानी कि दर्द का तोहफ़ा लिए, प्यार की सौगात लिए, रे गुजारों से अदावत के हम गुजर जाएंगे और खून की दरवा खून की दरियाओं से हम पार उतर जाएंगे। Guftagu बंद ना हो, बात से बात चले, सुबह तक शाम मुलाकात चले, हम पे हंसती हुई ये तारों भरी रात चले। और फाइनली यहाँ पर जो है ना ये नज़्म यानी कि कविता कंप्लीट होता है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। फटाफट आगे बढ़ते हैं। अब जो है ना 13वां चैप्टर जिसका नाम है Mera safar, इसको पढ़कर मैं आप लोगों को बता देती हूँ। देखिए लिखा गया है, अच्छा एक और बात, Mera safar ये जो नज़्म है ना, ये कविता, इस, इस कविता को लिखने का मकसद क्या है ali sardar jafri का? तो जो शायर है ali sardar jafri, इस नज़्म को लिखे हैं मौत के ऊपर, यानी कि Mera safar, आप लोग खुद सोचिए इसका टाइटल क्यों दिया गया Mera safar, यानी कि ज़िंदगी में सब कुछ कर लेने के बाद आखिर में क्या होगी, हम सभी लोगों की, इस दुनिया में जितने भी शख्स हैं ना, सभी की मौत हो जाने वाली है, ठीक है। तो ये एक सफ़र है, ज़िंदगी क्या है, एक सफ़र है, और इस सफ़र को पूरा करने के बाद आखिर में इंसान को मर जाना होता है, ठीक है। तो जब मौत आती है तो इंसान के साथ कौन-कौन सी घटनाएं होती है, क्या-क्या कंडीशन आ जाता है इंसान के साथ, कैसा जो है ना इंसान को कैसा महसूस होता है, ठीक है। जब मौत आने वाली होती है उस, तो उस वक्त इंसान जो शख्स होता है वो क्या फ़ील करता है, कौन कौन सी घटनाएं होती है, ये जो है ना इस नज़्म यानी कि कविता में बताया गया है, ali sardar jafri बताए हैं। देखिए लिखा गया है कि फिर एक दिन ऐसा आएगा, आँखों के दिए बुझ जाएंगे, हाथों के कंवल कुमलाएंगे और बर्ग ज़ुबां से नुत्क़ व सदा की हर तितली उड़ जाएगी। यहाँ पर ali sardar jafri शायर जो है ना वो अपने बारे में बता रहे हैं कि मैं ज़िंदगी में जो कुछ कर रहा हूँ कर रहा हूँ, आगे जो भी करना होगा मैं करूँगा, और ज़िंदगी का ये मेरा सफ़र जब पूरा हो जाएगा तो एक दिन ऐसा आएगा कि आँखों के दिए बुझ जाएंगे और हाथों के कंवल कुमलाएंगे। यानी कि एक दिन ऐसा आएगा कि मेरे आँखों के दिए बुझ जाएंगे, यानी कि आँखों से देखने की सलाहियत ख़त्म हो जाएगी। यानी कि बता रहे हैं कि जब मौत आने वाली होती है तो आँखों से देखने की ताकत ख़त्म हो जाती है, सलाहियत ख़त्म हो जाती है, हम आँखों से कुछ देख नहीं पाते हैं। हाथों के कवल कुमलाएंगे, यानी कि हाथों की ताकत भी ख़त्म हो जाएगी, हम हाथों से कोई भी काम नहीं कर सकते हैं। और ये जो ज़ुबान है जैसे हम लोग पटर पटर बोला करते हैं, ठीक है, अभी मैं बोल भी रही हूँ, ठीक है, तो ज़ुबान जिससे हम लोग बोला करते हैं, ये आवाज़ की तितली जो है ना वो हमेशा के लिए उड़ जाएगी, ज़ुबान से आवाज़ नहीं निकलेगी, ठीक है। तो वही बोल रहे हैं, एक काले समंदर की तरह में कलियों की तरह से खिलती हुई मिट्टी की तहों को छेड़ेंगी, मैं पत्ती पत्ती कली कली अपनी आंखें फिर खोलूँगा, सरसब्ज़ हथेली पर लेकर शबनम की कतरे तोलूँगा, मैं रंग हिना आहंग गज़ल अंदाज़ सुखन बन जाऊँगा, रुखसार उरूस नौ की तरह हर आंचल से छन जाऊँगा। यहाँ पर बोल रहे हैं कि एक काले समुंदर की तह में जो है ना मुझको डाल दिया जाएगा, यानी कि जब मेरी मौत हो जाएगी तो मुझको ले जाकर दफना दिया जाएगा काले समंदर की तरह, और फिर जब मेरी मौत हो जाएगी और सम, काले समुद्र की तरह ले जाकर मुझको दफना दिया जाएगा, उस तह में दफना दिया जाएगा, तो कुछ दिनों के बाद कलियों की तरह खिलती हुई मिट्टी की तहों को छेड़ेगी और मैं पत्ती पत्ती कली कली अपनी आंखें फिर खोलूँगा, यानी कि जिस जहाँ पर मुझको दफनाया जाएगा वहाँ से जो है ना मैं पत्ती पत्ती कली कली अपनी आंखें फिर खोलूँगा, यानी कि पौधे के रूप में अपनी आंखें फिर खोलूँगा, सर सब्ज हथेली पर लेकर शबनम की कतरे तोलूँगा, यानी कि वहाँ पर जो भी पौधा जो भी पेड़ निकलेगा वो समझो कि वो मैं ही हूँ, मैं पत्ती पत्ती कली कली अपनी आंखें फिर खोलूँगा और जो सर सब्ज होता है अपनी हथेली पर लेकर तोलूँगा। शबनम के कतरे यानी कि ओस की जो बूंद है उसको अपनी हथेली पर, यानी कि पत्ती जो होता है ना उस पर शबनम यानी कि ओस की बूंद गिरा रहता है, तो समझिए कि वो मेरा हाथ होगा और उसको लेकर मैं अपनी हथेली पर तोलूँगा, ठीक है। मैं मेहंदी का रंग और गज़ल का अंदाज़ बन जाऊंगा। जाड़ों की हवाएं दामन में जब फसले ख़िज़ां को लाएंगी, रहरों के जमा कदमों के तले सूखे हुए पत्तों से मेरे हंसने की सदा आएंगी। यानी कि बोला जा रहा है कि जाड़ों की हवाएं, जब जाड़े का मौसम आएगा तो आप लोग जानते हैं जाड़े के मौसम में यानी कि ठंडी के दिनों में पेड़ पौधे की पत्तियां जो होती हैं ना वो सूख जाती हैं और सूख कर झड़ जाती हैं, सारा पत्ती झड़ जाता है पेड़ पौधे का, ठीक है। तो जाड़े के मौसम में जब पेड़ पौधे की पत्तियां सूख कर झड़ जाएंगी, नीचे गिर जाएंगी और उस रास्ते से होकर, उस रास्ते से होकर अगर कोई शख्स जाएगा तो जो पत्तियां नीचे सूख कर गिरी रहेंगी उन पत्तियों पर, उस पत्ती पर जब उस शख्स का पैर पड़ेगा ना तो जो कड़कड़ की आवाज़ आएंगी वो मेरे हंसने की सदा आएंगी, यानी कि वो मेरे हंसने की आवाज़ होगी। सोचिए कितना बारीक बात यहाँ पर बताने की कोशिश की है ali_sardar_jafri, ज़रा समझने की कोशिश कीजिएगा। बोल रहे हैं कि ठंडी के मौसम में जो पेड़ से पत्ती सूख कर गिर जाती है तो वो सूख कर जब झड़ जाती है पत्ती तो वो झड़ने के बाद ज़मीन पर गिरी रहेगी और उस रास्ते से अगर कोई शख्स जाएगा ना तो उस पत्ती पर जब वो अपना पैर रखेगा, अपना कदम, अपना पैर रखेगा तो पत्ती से जो आवाज़ आएगी ना, कड़कड़ की आवाज़, वो मेरे हंसने की आवाज़ होगी। धरती की सुनहरी सब नदियाँ, आकाश की नीली सब झीलें हस्ती से मेरी भर जाएंगी और सारा ज़माना देखेगा। हर किस्सा मेरा अफसाना है, हर आशिक है सरदार यहाँ और हर माशूका सुल्ताना है। यहाँ पर बोल रहे हैं ali_sardar_jafri की धरती की सुनहरी सब नदियाँ और आकाश की नीले सब झीलें, यानी कि सब नदियाँ सब झीलें, इस दुनिया की जितनी भी नदियाँ हैं सब भी झीलें जो है ना वो सब मुझको याद करेंगी, हस्ती से मेरी भर जाएंगी और सारा ज़माना देखेगा। हर किस्सा मेरा अफसाना है, हर आशिक है सरदार यहाँ। अच्छा, यहाँ पर यह भी बात बताने की कोशिश की गई है कि जो इंसान अपने ज़िंदगी में अच्छे कर्म करके गया है, अच्छे कर्म करके वो उसकी मौत हुई है, तो उसको लोग जो है ना रिस्पेक्ट से नाम लेते हैं, उसको मतलब वो मर के भी अमर होता है, उसको याद किया जाता है। ठीक है, मैं एक गरेज़ा लम्हा हूँ अय्याम के अफसोस खाने में, मैं एक तड़पता कतरा हूँ मसरूफ़ सफ़र जो रहता हूँ, माज़ी की सुराही के के दिल से मुस्तकबिल के पैमाने में, मैं सोता हूँ और जागता हूँ और जाग के फिर सो जाता हूँ, सदियों का पुराना खेल हूँ मैं, मैं मर के अमर हो जाता हूँ। बोल रहे हैं कि मैं एक गुजरा हुआ लम्हा हूँ, एक गरेज़ा लम्हा हूँ अय्याम के अफसोस खाने में, मैं एक तड़पता कतरा हूँ। शायर जो है ना अपने आप को एक तड़पता कतरा कह रहे हैं। मसरूफ़ सफ़र जो रहता हूँ, यानी कि मैं हमेशा सफ़र में मसरूफ़ रहता हूँ। माज़ी की सुराही के दिल से मुस्तकबिल के पैमाने में, यानी कि कभी पास्ट से फ्यूचर में, मैं सोता हूँ और जागता हूँ और जाग के फिर सो जाता हूँ, सदियों का पुराना खेल हूँ मैं, मैं मर के अमर हो जाता हूँ। ठीक है, और यहाँ पर फाइनली जो है ना ये 13वां चैप्टर Mera safar नाम का नज़्म भी कंप्लीट होता है। दोनों चैप्टर हम लोग यहाँ पर कंप्लीट कर लिए। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। कैसा लगा आज का ये वीडियो, जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ, अगर समझ में आया है तो लाइक तो बनता है वीडियो को। अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक कर दे और कमेंट बॉक्स में लिख कर ज़रूर बताइएगा कि हाँ हमें चीज़ें समझ में आ गई है। चैप्टर कंप्लीट कर लेने के बाद आप लोग वीडियो को स्टेटस पर ज़रूर लगा दें। स्टेटस तो आप लोगों को ज़रूर लगाना है, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को वीडियो को शेयर करना है, क्योंकि आप सभी लोगों के लिए यहाँ पर हम लोग भरपूर मेहनत करते हैं। Twenty four into seven hours हम और हमारी पूरी टीम जो है ना आप लोगों के लिए हमेशा काम करती है। ठीक है, तो फिर आप लोगों की भी तो इतनी जिम्मेदारी बनती है कि जब हम आप लोगों के लिए इतना मेहनत कर रहे हैं, ठीक है, तो आप लोग भी वीडियो को लाइक शेयर जितना ज़्यादा हो सके करें। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। आप लोग वीडियो को फटाफट लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना है, ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। और हाँ, अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। I hope आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। आज की इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।